Hello student, welcome to Coherent English Classes. मैं हूं आपका इंस्ट्रक्टर मोहम्मद ज़ियाउल्लाह कमर। आप देख रहे हैं हमारे YouTube channel Coherent English Classes और आज इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड के ट्वेल्थ की किताब Rainbow Part-II के Poetry सेक्शन के chapter number 3 Now the leaves are Falling Fast, जो कि W. H. Auden के द्वारा लिखी गई एक लिरिक्स है, मतलब एक गाना है जिसे हमें बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड में पढ़ना होता है। उसका आज इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे क्वेश्चन आंसर। तो बने रहिए इस वीडियो के अंत तक, क्योंकि इस क्वेश्चन आंसर को हम लोग लाइन बाय लाइन ट्रांसलेट करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे और इसको समझाने की कोशिश करेंगे। इससे पहले कि वीडियो को आगे बढ़ाएं, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आपने इसी च-, इसी पोएम का एक्सप्लेनेशन हो या समरी हो, अगर आपने नहीं देखा है तो आप हमारे YouTube channel Coherent English Classes की प्लेलिस्ट में जा सकते हैं। वहाँ पे आपको पूरी चैप्टर का, अ, एक्सप्लेनेशन, क्वेश्चन आंसर और जो है समरी, सारी चीज़ आपको अवेलेबल होगी। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Uh, Now the leaves are Falling Fast का पहला क्वेश्चन देखिए, व्हाट डज द पोएट, यानी जो पोएट है, मीन व्हेन ही से, यानी मीन का मतलब होता है, uh, समझना, या मीन का मतलब होता है माने निकालना, या uh, जो पोएट है उसके कहने का क्या मतलब है जब वो कहते हैं Now the leaves are Falling Fast, कि अब जो है पत्तियां झड़ रही है। ये जो लाइन आपका जो पहला है Now the leaves are Falling Fast, ये जो लाइन है उसका क्या मतलब है, यानी पोएट इसको जो बता रहे हैं Now the leaves are Falling Fast, इससे क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखिए इसका आंसर देखिए, the poet mean to say when he say, मतलब कि the poet means to say when he says Now the leaves are Falling Fast, यानी कि जब पोएट कहते हैं कि Now the leaves are Falling Fast, अब पत्तियां झड़ रही है, इससे कहने का मतलब ये है the life of the people running out. Running out का मतलब होता है जल्दी से ख़त्म हो जाना। रनिंग आउट का मतलब होता है जैसे my car petrol is running out, मतलब मेरे जो कार है उसका जो पेट्रोल है वो जल्दी ख़त्म होने वाला है। तो रनिंग आउट का मतलब होता है ख़त्म होने वाला, ठीक है। तो जो life of the people is running out, मतलब कि लोगों की जो ज़िंदगी है वो दिन प्रतिदिन घटती ही जाती है। जैसे ही हम लोग पैदा होते हैं उसी दिन से हम लोग की उल्टी गिनती स्टार्ट हो जाती है, और कोई 50 साल, कोई 40 साल, कोई 60 साल, तो जिसकी जैसा मतलब उसकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी होती है उसके हिसाब से वो इंसान जो है मर जाता है। तो हमारी जो ज़िंदगी है दिन प्रतिदिन घटती हुई चली जा रही है, यानी इसका मतलब ये हुआ जो आप पढ़े पहला line Now the leaves are Falling Fast, इसका मतलब ये हुआ। क्वेश्चन नंबर 2, What are the words in the second stanza that suggest death and effect of death on human being? जो सेकेंड स्टेंजा है, टोटल 3 स्टेंजा है आपका, uh, Now the leaves are Falling Fast के अंदर, तो उसका जो दूसरा वाला जो स्टेंजा है, पंक्ति है, उसके अंदर कौन से, कौन सारे, कौन कौन से वर्ड हैं जो सजेस्ट करता है, यानी बताता है, या क-, मतलब ये, अ, अ, सजेस्ट करने का मतलब ये जो है सो दर्शाता है द डेथ और इफेक्ट ऑफ डेथ, यानी कि मृत्यु या मृत्यु का जो प्रभाव है। इफेक्ट का मतलब क्या होता है, प्रभाव। तो मृत्यु का जो प्रभाव है ऑन ह्यूमन बॉडी, इंसान के शरीर पे जो मृत्यु या मृत्यु का जो प्रभाव है वो कौन-कौन सा लाइन है जो इसको दर्शाता है। तो देखिए यहाँ पे द वर्ड फ्रीज, फ्रीज जो है, है ना, the word freeze in the second stanza that indicate towards the death, यानी कि, अ, जो सेकेंड स्टेंजा के अंदर ये बताने की कोशिश की गई है कि जो इंसान है उसके जो हाथ है एक दिन वो जो है फ्रीज हो, active hand must be freeze, यानी कि जो एक्टिव हैंड है वो चलता फिरता जो हाथ पाँव है वो एक दिन क्या हो जाएगा, फ्रीज हो जाएगा। फ्रीज हो जाने का मतलब क्या हो गया, निर्जन हो जाना, मतलब जिसके अंदर जान ना हो। तो जो च-, मतलब फ्रीज का मतलब यहाँ पे क्या हुआ कि मतलब जान निकल जाना। तो यहाँ पे जो वर्ड फ्रीज है वो जो है क्या करता है, इंडिकेट्स करता है, मतलब कि ये बताता है, ये संकेत देता है टुवर्ड्स द डेथ, यानी कि मृत्यु की तरफ। When a human die their body become cold, जब इंसान मर जाते हैं तो उसकी बॉडी क्या हो जाती है, उसकी बॉडी जो है कोल्ड हो जाती है, मतलब ठंडी पड़ जाती है। समझ में आ गया आपको। दूसरे छंद में शब्द फ्रीज जो मृत्यु की ओर इशारा करता है, जब एक इंसान मर जाता है उसका शरीर ठंडा हो जाता है। तो समझ में आ गया। आगे चलते हैं। ये जो है क्वेश्चन ये बार-बार 2019 में भी पूछा है और 2021 के जो है सप्लीमेंट्री एग्जाम में भी पूछा है। इस क्वेश्चन को जरूर याद कीजिएगा, ये वीवीआई क्वेश्चन में से एक है। देखिए, how do we complete our last journey to the grave, यानी कि जब हम अपने ग्रेव, ग्रेव का मतलब होता है कब्र या जो शमशान होता है, अपना जो कब्र होता है, उस कब्र के अंदर जो हमारी जो लास्ट जर्नी होती है कब्र की, वो कैसे कंप्लीट करते हैं, या फिर इसी को जो है थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया जाता है, how according to W H Auden, यानी कि डब्ल्यू एच Auden के अनुसार किस तरह do we complete our last journey to grave, यानी कि आप हमारी जो मिर-, अ, हमारी जो कब्र की जो ज-, जर्नी है, यात्रा है, वो कैसे होती है। तो इसका आंसर देखिए, our last journey to the grave will full of obstacle, यानी जब हमारी लास्ट जर्नी होती है ग्रेव की तरह, यानी कि अब हम मृत्यु के एकदम करीब आ जाते हैं, कब्र के एकदम करीब आ जाते हैं, तो हमारी जर्नी क्या होती है, फुल ऑफ ऑब्स्टेकल। ऑब्स्टेकल का मतलब क्या होता है, बाधा। ऑब्स्टेकल का मतलब क्या होता है, बाधा। तो जब हमारी जर्नी कब्र की तरफ आती है तो बहुत सारी बाधा होती है। देखिए, आप बूढ़े होते हैं तो बूढ़े होते हुए जैसे आपको चीनी की स-, अ, बीमारी हो जाती है, किसी को हार्ट की बीमारी हो जाती है, किसी का, किसी की बेटी की शादी नहीं हो पाती है या बच्चा जो है सेटल नहीं हो पाता है तो उसका टेंशन होता है। फिर लास्ट समय में अपनी जो बीमारी की वजह से आपके शरीर में चिड़चिड़ापन आ जाता है, तो बहुत सारा जो ऑब्स्टेकल है यानी कि बाधा है उससे भर जाता है जब हमारी लास्ट जर्नी होती है।
Here obstacle means physical decline, depression, restness, restlessness. यानी यहाँ पे जो हम ऑब्स्टेकल का मतलब जो हुआ, बाधा का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर फिजिकल डिक्लाइन। फिजिकल डिक्लाइन का मतलब जो शक्ति, अब 30 साल का एक व्यक्ति मान लीजिए 100 किलो का बोरा उठा सकता है, क्या बूढ़ा आदमी जो 60 साल का उठा सकता है? नहीं उठा सकता है। तो शरीर के अंदर जो कमी आ जाती है, शारीरिक क्षमता में जो कमी या गिराव जो होता है, उसको हम लोग इंग्लिश में क्या कहते हैं? फिजिकल डिक्लाइन कहते हैं। तो यहाँ पे बाधा का मतलब क्या हो गया? फिजिकल डिक्लाइन, डिप्रेशन, टेंशन, जैसे अभी मैंने आपको बताया। रेस्टलेसनेस मतलब कि आपने कोई अच्छा काम किया और एक देखिए इंसान है, अब उसके दिमाग में ये रहता है कि स्वर्ग मिलेगा कि नर्क मिलेगा, तो ये बेचैनी जो है बुढ़ापे में बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो ये रेस्टलेसनेस मतलब कि बेचैनी जो है वो भी जो है हो जाती है। But despite of thousand obstacle, despite of का मैंने पिछली वीडियो में बताया, डिस्पाइट ऑफ का मतलब बावजूद, तो डिस्पाइट ऑफ थाउजेंड ऑब्स्टेकल, हजारों बाधा के बावजूद, there must be some relief at some point of time. एक समय आता है जब मर जाता है इंसान, तो मर जाने के बाद क्या हो जाता है? रिलीफ मिल जाता है इस बंधन से, इस डिप्रेशन से, इस फिजिकल डिक्लाइन से, इस रेस्टलेसनेस से। समझ में आ गया? तो कब्र की ओर हमारी आखिरी यात्रा बाधा से भरी होगी। यहाँ बाधा का मतलब शारीरिक गिरावट, अवसाद, बेचैनी आदि है, लेकिन हजारों बाधा के बावजूद कुछ समय के लिए राहत आवश्यक होती है। उसके बाद देखिए question number 4, what do trolls do in the leafless wood. यानी कि ट्रोल्स जो है, ट्रोल्स का मतलब मैंने आपको बताया था जब हम आपको एक्सप्लेन कर रहे थे Now the leaves are Falling Fast, कि ट्रोल्स का मतलब होता है भूत प्रेत आत्मा। तो what do trolls, यानी कि ट्रोल्स क्या करते हैं, कर रहे हैं, करते हैं। लीफलेस मतलब कि शुष्क वन, जिसके अंदर वो वन, वो जंगल जिसकी पूरे पेड़ की जो पत्ती है गिर गई है, तो लीफलेस मतलब जिसमें पत्ती ना हो, लीफलेस वुड का मतलब क्या होता है? जंगल। तो वो शुष्क जंगल में, सूखे हुए जंगल में क्या कर, कर रहे हैं, कौन, मतलब जो ट्रोल्स हैं, मतलब आत्मा जो है। The trolls run scolding for their food in leafless wood, यानी जो ट्रोल्स हैं मतलब जो बुरी आत्मा है वो जो है चीख पुकार कर, स्कॉल्डिंग का मतलब क्या होता है? चीख पुकार करना, तो चीख पुकार कर रही है in in their foods in leafless wood, मतलब कि वो अपने खाना की तलाश में चीखते पुकारते इधर उधर घूम रही है। Here trolls means difficulties and leafless wood means help, hopeless. देखिए यहाँ पे here trolls, trolls का मतलब यहाँ पे क्या हो गया, जो यहाँ पे हम जो पोएम में पढ़ते हैं उसका मतलब होता है डिफिकल्टीज, मतलब जो बुरी आत्मा, मतलब यहाँ पे इसको दर्शाया गया है डिफिकल्टीज से, यानी परेशानी। और लीफलेस वुड का मतलब क्या होता है, जो होपलेसनेस होती है, मतलब कि जो बेचैनी होती है, होपलेस लाइफ, एक बिना होप का जो है, बिनी, बिना उम्मीद वाली जो ज़िंदगी होती है, उस ज़िंदगी को इसका मतलब होता है। ठीक है, question number 5, who are the travellers and how will they be bless, यानी कौन है ट्रैवलर्स, ट्रैवलर्स का मतलब यात्री कौन है, और how will they be bless, और कैसे उसे जो ब्लेस किया जाएगा, मतलब किस तरह से उस पर जो है सो भगवान की जो है कृपा होगी, खुदा की रहमत होगी उसके ऊपर। देखिए, we human being are travellers, यानी कि हम जो इंसान हैं वो दुनिया के अंदर, हमारे माता पिता भी, हमारे बड़े बुजुर्ग भी कहते हैं कि हम लोग इस दुनिया के अंदर एक यात्री के तौर पे हैं, ज़िंदगी हमारी यहाँ पे सदा नहीं रहने वाली है, एक दिन ऐसा होगा यहाँ से हमको बुरा बिस्तर उठाकर जाना पड़ेगा। तो वी ह्यूमन आर ट्रैवलर्स, हम इंसान जो है वो क्या है, ट्रैवलर्स हैं, यात्री हैं। And we will bless by death, और जब हमें मृत्यु मिल जा हो जाती है तो हमें ब्लेस, ब्लेसिंग मिल जाता है, भगवान अपने पास बुला लेता है। समझ में आ गया आंसर? आगे चलते हैं। Who are the whispering neighbour? Whispering neighbour कौन है? विस्परिंग नेबर का मतलब क्या हुआ? विस्परिंग नेबर का मतलब हुआ यमराज। तो यमराज कौन है? The whispering neighbour is a angel और मैसेंजर ऑफ डेथ, यानी विस्परिंग नेबर वो है जो कि या तो फरिश्ता या जो है मृत्यु का जो देवता है, मृत्यु को जो लाने वाला है, जो इंसान पर मृत्यु जो है लाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? विस्परिंग नेबर कहते हैं। समझ में आ गया? Question number seven, how does a human life become miserable, यानी कि इंसान की ज़िंदगी किस तरह से जो है मिजरेबल हो जाती है, किस तरह से बेचैनी और परेशानियों में घिर जाती है। मिजरेबल का मतलब क्या हो गया? बेचैनी या परेशानी में घिर जाना। तो इंसान की ज़िंदगी कैसे जो है बेचैनी और परेशानी में घिर जाती है? When the human start loving this fictitious world, यानी कि जब इंसान स्टार्ट कर देता है, मतलब चालू कर देता है, शुरू कर देता है लविंग, प्यार करना, इस दिस का मतलब क्या हुआ? इस फिक्टिशियस, फिक्टिशियस का मतलब होता है जाली, या जो फिक्टिशियस का मतलब वो चीज़ जो हकीकत में ना हो। जैसे आप पढ़े होंगे, अगर अकाउंट्स के स्टूडेंट होंगे तो गुडविल, गुडविल का मतलब होता है ख्याति। जैसे कोई बिजनेस होता है तो एक लाख की बिजनेस है, लेकिन जब उसको बेचता है कोई तो एक लाख बीस हज़ार में बेचा, तो बीस हज़ार रुपया क्या हुआ? ख्याति हुआ। तो ख्याति का कोई मूल्य नहीं होता है। तो ये जो बिना वो चीज़ जो दिखाई ना दे, नकली जो होती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? फिक्टिशियस कहते हैं। तो जब इंसान इस नकली दुनिया पे मोहब्बत करना स्टार्ट कर देता है, सिर्फ दुनिया के बारे में सोचने लगता है, देयर लाइफ बिकम मिजरेबल, क्योंकि उसकी ज़िंदगी क्या हो जाती है? मिजरेबल हो जाती है, दुखी हो जाती है, बेचैन हो जाती है, परेशानियों से भर जाती है। क्वेश्चन नंबर एट जो कि लास्ट क्वेश्चन है, इसका देखिए, in what way will the traveller be blessed, किस तरह से ट्रैवलर को ब्लेस किया जा सकता है, मतलब कि जो यात्री है उसको किस तरह से भगवान की उसके ऊपर कृपा होगी, किस तरह से उस पर खुदा की रहमत होगी। तो देखिए यहाँ पे, if the travellers live their life with truthfulness and honesty, जब ट्रैवलर्स मतलब कि यात्री, जैसे हम इंसान इस दुनिया के अंदर क्या करेंगे, ट्रूथफुलनेस मतलब सच्चाई के साथ और ऑनेस्टी मतलब ईमानदारी के साथ अपनी लाइफ को लिव करेंगे, यानी कि अपनी लाइफ को व्यतीत करेंगे, जीवन को व्यतीत करेंगे, there then their life will be blessed. तो उसकी ज़िंदगी क्या होगी, उसकी लाइफ जो है ब्लेस हो जाएगी। हम लोग को सिखाया जाता है कि दुनिया के अंदर आप रहें तो इस तरह रहें कि दूसरों को तकलीफ़ ना हो। इससे क्या होता है, भगवान खुश होता है, तो फिर आपको स्वर्ग का जो है रास्ता दिखाता है, स्वर्ग की ओर लेकर जाता है, है ना। तो ये रहा आपका जो है question answer Now the leaves are Falling Fast का। अगर आप स्टूडेंट हैं तो मैं आपसे फिर से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप इस किताब को ज़रूर मंगवा लीजिए। रेनबो स्नैपशॉट जो हमारी कोचिंग के क्ला-, ए, कोचिंग से निकलती है, ये एक पहली किताब है और सबसे आखिरी किताब, यानी सबसे पहले जो ट्रांसलेशन करके आया था यही किताब है रेनबो स्नैपशॉट। और इसी का कॉपी आपको मार्केट में डिफरेंट डिफरेंट तरीके से मिल जाएगी, लेकिन जो चीज़ इसके अंदर दिया हुआ अभी तक किसी ने भी नकल तो किया है लेकिन उस तरह का नहीं बनाया। जैसे इसमें है आपको क्वेश्चन आंसर हिंदी इंग्लिश में ट्रांसलेट किया रहता है, समरी जो आपका हिंदी इंग्लिश में ट्रांसलेट किया रहता है, और साथ में जो आपकी जो एक्सप्लेनेशन है उसमें हिंदी इंग्लिश ट्रांसलेशन तो रहती ही रहती है, साथ में प्रोनाउंसिएशन भी रहती है। तो घर पे बैठकर जब तक आप मुंह नहीं खोलिएगा, जब तक आप पढ़ना स्टार्ट नहीं कीजिएगा, इंग्लिश आपकी इंप्रूव नहीं होगी। 20 पन्ने 10 पन्ने का लास्ट में हम कर लेंगे, 100 में 100 लेकर चले आइएगा, लेकिन आपकी इंग्लिश इंप्रूव नहीं होगी। और आप जानते ही है कि ये जो वर्ल्ड है ग्लोबलाइज हो गया है, इसके अंदर इंग्लिश के बिना कोई चारा नहीं है। तो अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप इस किताब को मंगवा सकते हैं। किताब को मंगवाने के लिए आप इस नंबर पे nine zero six five eight two nine eight six two पे भी कॉल कर सकते हैं और अधिक जानकारी ले सकते हैं। एक एप्लीकेशन है कोहेरेंट इंग्लिश क्लासेस, जिसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको पूरी चैप्टर का ग्रामर और बुक का जो है पूरा, आ, आपको जो है सो पूरी वीडियो मिल जाती है। साथ में जो है आपको, आ, पीडीएफ फाइल भी मिल जाता है वहाँ पर इस एप्लीकेशन पे, और साथ में आपको जो है किताब भी आपके घर पे चली जाती है। अगर टीचर हैं तो आप इस पीडीएफ फाइल को भी अपनी कोचिंग के नाम से बनवा सकते हैं, बच्चों के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट होगा। Thank you so much for watching Coherent English Classes.